एथिकल हैंग फ्री में सीखने के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारे यूटूब चैनल को और नए वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए क्लिक किजिए बैल आइकन पर हे फ्रेंड कैसा चल रहा है मैं हूँ अनियल और आप देख रहे हैं टेक्चिप यूटूब चैनल जहां मिलती हैं आपको एथिकल लेकिंग और साइबर सेकूरिटी से जुड़ी कई में पूर जान का रहे हैं वो भी हिंदी में तो दोस्तों ब्लूटूथ ब्लूटी के द्वारा आपके सिस्टम या आपके डिवाइज में रेंसम्वेर, माल्वेर या कोई मिलिसिस कंटेंट भी डाला जा सकता है इस ब्लूटी को सबसे पहले सेकूरिटी रिसेचर्स मैथी वैन होफ ने पब्लिकली डिस्क्लोज किया इस सीरियस ब्लूटी का नाम दिया क्रैक मतलब की रिइंस्टलरिशन आटेक, जैसा कि आप जानते हैं जारातर लोग अपने वाइफाई को प्रोटेक करने के लिए ब्लू पियटो सिकुरिटी का यूज करते हैं यह ब्लू पियए मतलब वाइफाई प्रोटेक्टेट एक्सिस यह वाइफाई के लिए काफी permission देख सकता है पर attacker HTTPS को भी bypass कर सकते हैं आपको HTTP यूज़ करने के लिए force किया जा सकता है जिससे आपकी device या system HTTPS की वज़ाए site को HTTP form में open करेगा और जैसे ही कोई आप इसमें detail फिल करते हैं तो वो detail attacker के पास पहुँच जाएगी इस attack में attacker आपकी wifi का password नहीं जानता यदि आप अपने wifi के password को change भी कर लेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा इसमें attacker आपकी wifi को access नहीं करता वलकि वो आपको अपने fake access point से connect करा देगा मैं आपको समझाता हूँ कि vulnerability कैसे काम करती है इस attack में attacker target wifi की access point को एक अलग channel पर clone बना लेता है माली जी आपकी wifi के access point channel 6 पर चल रहा है तो attacker आपकी wifi के access point के clone बना कर किसी दूसरी channel पर जैसे की channel 1 पर move कर देगा अब जैसे ही victim की device और system आपने real wifi से connect करने की कोशिस करेगी तो यहाँ पर attacker special wifi frame का use करके अपने clone access point channel 1 पर move कर देगा और victim की device उस fake access point से connect हो जाएगी अब इस system की unsecure traffic को monitor कर सकता है और SSL script का use करके HTTPS को bypass कर सकता है वायर सार्क जैसे software की मदद से capture कीगे traffic को बड़ी आसानी से देखा जा सकता है तो दोस्तो इस तरह से यह vulnerability काम करती है आप दोस्तो इसे बचा कैसे जाए दोस्तो सबसे बड़ी बात यह है attack तभी होगा जब आपका wifi attacker की पहुँच में होगा ऐसा नहीं है कि इसको remotely attack किया जा सके यदि आपका wifi attacker की range में है तभी वो आपको target कर पाएगा तो सबसे पहले आप अपने device को update कर लीजे यह vulnerability windows, linux, android, mac, ios सभी में है पर windows में इस issue को पहले ही fix कर दिया गया है यदि आप windows यूज़ कर रहे हैं तो जल पहले अपनी device को update कर लीजे यदि आपके router का firmware update आया हुआ है तो अपने router के firmware को भी update कर लीजे और यदि आपको लगता है कि आपके आसपास इस तरह के लोग हैं जो कि ऐसा कर सकते हैं या आपको target किया जा सकता है तो फिर आप internet के लिए wifi की वजाए, ethernet या अपने sim network का ही प लिंक आपको नीचे description में मिल जाएगी आप वहाँ जाके इसका practical demo देख सकते हैं कि ये पूरी process किस तरह से काम करती है तो दोस्तों उमीद करता हूं कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा यदि आपको इस तरह के वीडियो और भी इस चैनल पर देखने हैं तो दोस् तरह ये टेक चिप धन्यवाद आपका दिन शुब हो